नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ ifb maxidry 550 का full wiring. आपको इसकी full wiring के बारे में बताऊंगा, एक एक पार्ट का जो हमारे ifb maxidry 550 में लगता है उसका फुल कनेक्शन आज मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आप हमारी पूरी वीडियो देखेंगे, अंत तक बने रहेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो बने तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों। तो चलो मैं आपको शुरू करके दिखाता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ पहले ifb maxidry 550 full wiring. अब हमें एल दो वायर हमारी आती हैं न्यूट्रल, ठीक। अब इन दोनों वायर जो हमारा फेस न्यूट्रल होता है लीड में, उसका कनेक्शन कहाँ कहाँ सबसे पहले कहाँ जाता है तो आपको मैं यही बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे एक मैं बनाता हूँ लिमिट स्विच। ये आपकी लिमिट स्विच होगी। तो यहाँ से फेस आपका उठेगा और तो ये जाके लिमिट स्विच के पहले पॉइंट पर लग जाए। लिमिट स्विच होता कहाँ दोस्तों मैं बता दूं, जैसे आप गेट बंद करते हो ना, एक लॉक लगा होता है, वहीं पे लिमिट स्विच लगा होता है। फिर आपका दूसरा जाके यहाँ पे एक थर्मोस्टेट होता है जो टेम्परेचर को कंट्रोल करता है या कहीं हीटिंग होता है तो ये पूरे डायर को बंद कर देता है। तो ये भी गेट पे ही होता है। जैसे आप गेट बंद करेंगे तो वहीं पर लिमिट स्विच और थर्मोस्टेट दोनों काम करते हैं। तो इस फिर इसकी सप्लाई उठ के जाके टाइमर को सप्लाई देगी। जब टाइमर को सप्लाई देगी तब आपका टाइमर चालू हो जाएगा। तो टाइमर को यहीं से ही सप्लाई दी जाती है।
ये आपका टाइमर हो जाता है और इस टाइमर में यहाँ पे तीन पॉइंट बने होते हैं, एक, दो, दो ये हो जाते हैं और एक यहाँ पॉइंट बना होता है और तीन पास पास बने होते हैं, ये आपके होते हैं। अब इन टाइमर का कनेक्शन कहाँ होता है तो आपको इसे बताएंगे। अब ये आपका सीधा आके इस पर कनेक्शन हो जाएगा, ठीक। अब आगे चलते हैं कि फिर अब आपको टाइमर पे चले गए। अब टाइमर को न्यूट्रल कहाँ से मिलेगा, तो दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल हो गया। न्यूट्रल पे यहाँ पे सीधा हमारा न्यूट्रल आएगा, ये न्यूट्रल लग गया। अब हमारे टाइमर को फेस न्यूट्रल दोनों मिल गया, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल समझ में आ गई आपको कि टाइमर को फेस न्यूट्रल पूरा मिल गया। अब टाइमर से क्या-क्या कनेक्शन चलता है, क्या-क्या कनेक्शन आप कर सकेंगे, तो अब इसके पहले आपको मैं हीटर के बारे में बता देता हूं कि हीटर का कनेक्शन कैसे होता है। यहाँ पर मैं आपको हीटर बना के दिखाना चाहता हूँ। ये आपका हो गया H E A T E R, ये आपका हीटर हो गया। अब हीटर का कनेक्शन कहाँ कहाँ होगा, तो सबसे पहले हम आपको हीटर का कनेक्शन बता रहे हैं। अब हीटर पे चलते हैं। तो हमारे टाइमर के ऊपर इसी छोर पे यहाँ का कनेक्शन सीधा उठेगा सीधा यहाँ पे आपको हीटर को यहाँ पे ज्वाइंट करना है। ठीक है दोस्तों, अब हीटर को न्यूट्रल कहाँ दोगे, तो यहाँ, यहाँ पे एक, तो दोस्तों अब हम आपको यहाँ पे एक थर्मोस्टेट बनाते हैं। थर्मोस्टेट बोले कि जो हीटर के सेफ्टी के लिए लगा होता है, ये एक मैं थर्मोस्टेट बना देता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये, ये आपका थर्मोस्टेट हो गया, टी, ये आपका थर्मोस्टेट हो गया, T H E R M O S T A T, ये थर्मोस्टेट हो गया। अब थर्मोस्टेट को आपको कैसे सप्लाई देना, ये आपका जो न्यूट्रल होगा, ये आपका सीधा, ये आपका सीधा न्यूट्रल आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब आपको यहाँ से न्यूट्रल उठाना पड़ेगा और यहाँ पे दे देना पड़ेगा। ये आपका हीटर का कंट्रोल बिल्कुल ओके हो गया। ये आपका बिल्कुल थर्मोस्टेट जो हीटर के लिए आपका काम हो गया। अब हम चलते हैं अगले ऑप्शन पे, मोटर का कनेक्शन कैसे करना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक मोटर बनाता हूँ। यहाँ पे मैं एक मोटर बना रहा हूँ, M O T O R. आप लोग तो जानते ही होंगे मोटर पे तीन वायर का कनेक्शन करना है। तो इस मोटर का तीनों वायर कहाँ से आएंगी, तो आपको यही बताना चाहता हूँ। सबसे पहले आपको मैं इस मोटर पे एक यहाँ से न्यूट्रल दे देता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये दे दिया।
यहाँ से दे दिया। अब इसमें दो वायर बचेंगी जो इस मोटर को लेफ्ट और राइट, लेफ्ट और राइट चालू करेंगी। तो लेफ्ट राइट चलाने के लिए हमें सबसे पहले कहाँ कहाँ से कनेक्शन लाना पड़ेगा। अब हम ऊपर चलते हैं टाइमर पे। टाइमर पे यहाँ से वायर उठाएंगे सीधा और हम सीधा लेके आएंगे इस पर जोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, अब ये तो हमारी चलेगी लेफ्ट, ये लेफ्ट हो गया। अब, अब एक पॉइंट बच गया। अब एक पॉइंट का कनेक्शन के लिए आपको यहाँ आना पड़ेगा, इस पॉइंट पे यहाँ से सीधा उठाएंगे आप, सीधा लाए दोस्तों यहाँ पर। ठीक, ये आपका हो गया कनेक्शन। अब यहीं पर इस मोटर पे कैपेसिटर बंधा होता है, तो मैं आपको ये आपका कैपेसिटर हो जाएगा। ये आपका कैपेसिटर हो गया। अब ये मोटर का पूरा कनेक्शन हो गया दोस्तों। अब मैं आपको आगे दिखाना चाहता हूँ कि अब इसमें क्या बचा है। लगभग लगभग पूरा कनेक्शन हो गया है दोस्तों। अब आपको एक बार फिर समझाना, समझा दूं तो ये हमारा यहाँ पे पहले यहाँ आ जाइए, ये मेन हो गया, यहाँ से हमारा फेस जाता है। ये थर्मोस्टेट, इसको कहते हैं लिमिट स्विच। ये आपकी लिमिट स्विच हो गई। लिमिट स्विच से फिर ऊपर सप्लाई जाएगी, ये आपका हो जाएगा थर्मोस्टेट।
ये आपका थर्मोस्टेट हो गया, ये टाइमर हो गया, ये आपका मोटर हो गया, ये कैपेसिटर हो गया, ये भी एक थर्मोस्टेट, ये हीटर हो गया। तो दोस्तों आपको ये फुल कनेक्शन आपके लिए है, आप इसी तरह से कनेक्शन कर लेंगे और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जितने हमारे वायर हैं एल एल, तो आप बिल्कुल समझ गए होंगे। ये हमारा हीटर हो गया। तो हीटर पे सेफ्टी के लिए क्या लगा होता है, एक थर्मोस्टेट लगा होता है। ये हमारा टाइमर हो गया। टाइमर से क्या-क्या कनेक्शन होता है, ये सीधा आपको, सीधा आपके हीटर को कटअप करता है। मोटर को लेफ्ट राइट काम हमारे टाइमर का ही होता है। ये टाइमर ही आपके मोटर को लेफ्ट और राइट, लेफ्ट और राइट करता है, R I G H T. तो ये आपका लेफ्ट राइट का काम है। तो इस प्रकार से इसका पूरा कनेक्शन विधिपूर्वक मैं आपको बता दिया हूँ। तो हमें आपसे यही आशा है कि आप पूरा हमारे कनेक्शन को समझ गए होंगे। तो एक बार फिर आपको रिपीट करके मैं बता देता हूँ। यहाँ से हमारा फेस चला, जो हमारी लीड होती है मेन, उसमें दो वायर होते हैं, तीन वायर एक अर्थ के लिए होता है, और आपको एक ग्रीन अर्थ भी कर देना है बॉडी को, तो वो लीड में रहेगी ही। तो मैं आपको फेस न्यूट्रल के बारे में बताता हूँ। ये हमारा फेस आया, सीधा हमारे लिमिट स्विच पे जाता है। लिमिट स्विच से फिर दूसरे सिरे पे हमारे थर्मोस्टेट से जाता है। थर्मोस्टेट से फिर उठ के हमारा सीधा टाइमर के इस पॉइंट पे जाता है, जो नोब के पीछे होता है। ये सिरा, ये दोनों सिरा ऊपर होते हैं, ये दोनों सिरा आपके ऊपर होते हैं। तो उसमें आप खुद समझ जाएंगे कौन सा सिरा कहाँ पे कनेक्शन होता है। तो ये, ये ज़्यादातर उसी पे कनेक्शन होते हैं। तो ये, ये हमारा ज़्यादातर लेफ्ट की साइड होता है। लेफ्ट मतलब लेफ्ट की साइड इसका connection, L I F T left side होता है। ये हमारा right, R I G H T, ये राइट साइड होता है। तो यहाँ से आपको बिल्कुल यहाँ यहाँ फेस जाएगा। ये फेस आपको पूरा टाइमर को कंट्रोल करेगा। टाइमर को न्यूट्रल देने के लिए ये न्यूट्रल की सप्लाई दी गई हुई है और मोटर को लेफ्ट राइट चलाने के लिए टाइमर का ही काम करता है और हीटर को टाइम टाइम से जो कटअप करता है वो आपका ये टाइमर ही हीटर को भी कटअप कर देता है। तो हीटर के सेफ्टी के लिए एक थर्मोस्टेट लगा होता है और डायर के भी सेफ्टी के लिए कोई हीटिंग या कोई होने के लिए यहाँ भी एक थर्मोस्टेट का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आप हमारे पूरी वीडियो देखें तो कमेंट कर ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो हमारी कैसे लगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर ले। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।